आइए दोस्तों, आज हम देखेंगे मध्य प्रदेश के प्रमुख खनिज और उत्पादक जिले। हम देखेंगे मध्य प्रदेश के प्रमुख खनिज कौन से हैं और उत्पादक जिले कौन कौन हैं। आज का जो हमारा मोटिवेशन क्विज जो आपके चेहरे पर मुस्कान बरकरार रखेगा। मंजिलें बड़ी जिद्दी होती हैं, हासिल कहाँ नसीबों से होती हैं, मगर वहाँ तूफान भी हार मान जाती हैं जहाँ कश्तियाँ जिद पर अड़ी होती हैं। हार हो या जीत हो, मुकाबला टक्कर का होना चाहिए। अब हम देखेंगे मध्य प्रदेश के प्रमुख खनिज। तो हम मध्य प्रदेश है जो खनिज संसाधनों की दृष्टि से धनी राज्यों की श्रेणी में रखा गया है। मध्य प्रदेश को खनिज संसाधनों की दृष्टि से धनी राज्यों की श्रेणी में रखा गया है। अब हम देखते हैं सबसे पहले हीरा। क्या हीरा? हीरा है जो अधात्विक खनिज है। क्या है? अधात्विक खनिज है। अब हीरा है जो आग्नेय चट्टानों की जो किम्बरलाइट सेल हैं उनमें पाया जाता है। क्या? हीरा। और हीरा है जो मध्य प्रदेश में पन्ना के हिनौता, सतना की मझगो मझगवां व जबलपुर में पाया जाता है। हीरा में मध्य प्रदेश को फर्स्ट स्थान है। हीरा में मध्य प्रदेश का कैसा फर्स्ट स्थान उत्पादन की दृष्टि से। अब देखते हैं यह पन्ना में हिनौता और सतना में मझगवां जबलपुर में प्राप्त होता है, जबलपुर से प्राप्त होता है। अगला जो हमारा खनिज है कौन सा है? मैग्नीज। मैग्नीज है जो इसका एस क्या है? इसकी एस के साइलोमेलिन, साइलोमेलिन और ब्रो, ब्रोनाइट, ब्रोनाइट ये मैग्नीज के अयस्क हैं। मैग्नीज कहाँ से प्राप्त होता है जो हम देखते हैं बालाघाट, छिंदवाड़ा, झाबुआ और खरगोन। अब देखते हैं लोहे अयस्क। लोहे अयस्क है जो किसी भी राज्य या देश की जो रीढ़ होती है अर्थव्यवस्था की, उसमें प्रमुख स्थान रखता है। लोहे के द्वारा ही हर चीज़ का निर्माण होता है, चाहे वो किसी भी चीज़ का हो, जैसे पुल, घर, भवन निर्माण, इस प्रकार से हम देखते हैं तो बांध, ये सब लोहे की आधारभूत रीढ़ मानी जाती है, उद्योग की आधारभूत रीढ़। कहाँ से प्राप्त होता है जो? बालाघाट, मंडला, जबलपुर और विदिशा। अगला है जो तांबा। तांबा तांबा है जो आग्नेय व कायांतरित जो सेलों से प्राप्त होता है तांबा। तांबा है जो बालाघाट। कहाँ से? बालाघाट की, बालाघाट से जो मलाज खंड है वहाँ से प्राप्त होता है। जो मलाज खंड की जो खदान है देश की सबसे बड़ी खुली खदान है। कौन? बालाघाट में है मलाज खंड। जबलपुर, जबलपुर है जो यहाँ पर सलीमनाबाद, जबलपुर में सलीमनाबाद नामक स्थान से प्राप्त होता है। इनके अलावा होशंगाबाद और सागर से भी तांबा प्राप्त होता है। अब देखते हैं कोयला। कोयला को आप जानते ही होंगे क्या है? ईंधन व शक्ति का स्रोत है। ईंधन व शक्ति का स्रोत है कोयला। कोयला कहाँ से प्राप्त होता है ये देखते हैं तो शहडोल, छिंदवाड़ा, होशंगाबाद और बैतूल इसके जिले आती हैं। अब हम देखते हैं जो कोयला है इसके क्षेत्र देखते हैं तो मध्य भारत कोयला क्षेत्र और दूसरा है सतपुड़ा कोयला क्षेत्र। अब देखते हैं मध्य भारत कोयला क्षेत्र में है, इसमें देखो उमरिया, कोरार, जोहिला, सोहागपुर और सिंगरौली, ये इनके क्षेत्र आते हैं। और छतपुड़ा, सतपुड़ा क्षेत्र है जो, इसमें आती है मोहपानी मोहपानी, शाहपुर तवा क्षेत्र, काना, कानन घाटी क्षेत्र और पेंच घाटी क्षेत्र। ये सतपुड़ा क्षेत्र के अंतर्गत आती हैं। कौन? मोहपानी, शाहपुर तवा क्षेत्र, कानन घाटी क्षेत्र और पेंच घाटी क्षेत्र। अब देखते हैं जो कोयला के प्रकार होते हैं, जो एंथ्रेसाइट, बिटुमिन, लिग्नाइट और पीट कोयला, ये चार प्रकार के होते हैं। एंथ्रेसाइट कोयला है जो, इसमें कोयला उच्च उच्च गुणवत्ता वाला होता है। जो एंथ्रेसाइट है उच्च गुणवत्ता वाला कोयला होता है और इसमें चौरानवे से पंचानवे परसेंट तक कोयला पाया जाता है। और जो बिटुमिनस है, बिटुमिनस कोयला है, इसमें जो कोयले की मात्रा है कितनी होती है, अठहत्तर से छियासी प्रतिशत होती है। लिग्नाइट कोयला है जो, इसको भूरा कोयला के नाम से जाना जाता है। लिग्नाइट कोयला भूरा कोयला के नाम से जाना जाता है। पीट है जो, यह निम्न क्वालिटी का कोयला होता है। इसमें जो मात्रा होती है सत्ताईस परसेंट से भी कम होती है। यह जो कोयला है स्वास्थ्य के लिए हानिकारक माना जाता है। पीट कोयला है जो स्वास्थ्य के लिए हानिकारक माना जाता है। एंथ्रेसाइट कोयला, बिटुमिनस कोयला और लिग्नाइट और पीट। लिग्नाइट को क्या बोलते हैं? भूरा कोयला, भूरा कोयला कहा जाता है, भूरा कोयला लिग्नाइट। अब हम देखते हैं जो कोयले के बाद अगला अयस्क है बॉक्साइट। कौन सा है? बॉक्साइट। बॉक्साइट है जो एल्यूमिनियम का अयस्क है। क्या है? एल्यूमिनियम का अयस्क है बॉक्साइट। यह मंडला, जबलपुर, रीवा, सतना प्रमुख जिले हैं, यहाँ पर बॉक्साइट पाया जाता है। चूना पत्थर, चूना पत्थर क्या है? चूना पत्थर है जो सीमेंट उद्योग के लिए अनुकूल मानी जाती है। जहाँ पर जी चूना पत्थर पाए जाते हैं, इसका उपयोग कहाँ किया जाता है? सीमेंट बनाने में किया जाता है। तो चूना पत्थर के प्रमुख जिले हैं जैसे जबलपुर, मंदसौर, सतना और कटनी, ये हैं जो चूना पत्थर के प्रमुख जिले हैं। डोलोमाइट कौन सा है? डोलोमाइट। डोलोमाइट में हम देखते हैं तो जिन चट्टानों में मैग्नीशियम कार्बोनेट होता है, ऐसे चूने के पत्थर को क्या कहते हैं? डोलोमाइट कहते हैं। जिन चट्टानों में क्या होता है? मैग्नीशियम कार्बोनेट होता है, ऐसे चूने के पत्थर को हम कहते हैं डोलोमाइट कहते हैं। इनका यूज होता है लोहे को साफ करने में यूज होता है, उपयोग होता है डोलोमाइट का। अब यही कहाँ पाई जाती हैं? बालाघाट, नरसिंहपुर, सिवनी, छिंदवाड़ा और जबलपुर, इसके अंतर्गत जिले आते हैं। अगला है जो अयस्क है हमारा खनिज है टंगस्टन। कौन सा है? टंगस्टन। आप सभी परिचित होंगे, बल्ब बनाने में बल्ब का जो टंगस्टन तार लगा रहा था बल्ब में इसका यूज किया जाता है। इसके अलावा एक्सरे, फ्लोरोसेंट, रडार, रेडियो यंत्रों में भी टंगस्टन का उपयोग होता है। और जो टंगस्टन है यह बुलफ्राम से प्राप्त किया जाता है। बुलफ्राम से टंगस्टन को प्राप्त किया जाता है। कहाँ पाया जाता है? जो आगर मालवा, आगर गांव है, जो आगर गांव है होशंगाबाद में मिलता है टंगस्टन। इसके अलावा झाबुआ और मंदसौर भी शामिल हैं। आगर गांव, होशंगाबाद और झाबुआ मंदसौर टंगस्टन प्राप्त होता है, बुलफ्राम से प्राप्त किया जाता है टंगस्टन को। अब हम देखते हैं ग्रेफाइट। ग्रेफाइट है जो कार्बन का अपर रूप है, कार्बन का अपर रूप है ग्रेफाइट। उपयोग कहाँ किया जाता है? पेंसिल, बैटरी, पेंट बनाने में ग्रेफाइट का उपयोग किया जाता है और मध्य प्रदेश में यह बैतूल जिले में पाया जाता है। कहाँ पाया जाता है? बैतूल जिले में पाया जाता है ग्रेफाइट। अभ्रक है जो अभ्रक है, अभ्रक कैसे है? अभ्रक खनिज है जो विद्युत का कुचालक है, विद्युत का कुचालक है अभ्रक। तो कहाँ पाया जाता है? बालाघाट, छिंदवाड़ा, होशंगाबाद, झाबुआ, मंदसौर जिले में अभ्रक मिलता है। पायराइट, पायराइट है जो सूरजपुर, सूरजपुर कहाँ? टीकमगढ़। पायराइट है जो सूरजपुर, टीकमगढ़, देवास, धार में मिलता है। स्लेट, स्लेट खनिज है जो स्लेट, यह मंदसौर। स्लेट किसके लिए यूज होती है? बच्चों के लिए, मंदसौर के लिए, जिनकी बुद्धि मंद होती है, मंदसौर। स्लेट, स्लेट खनिज है जो मंदसौर। अब हम अगला देखते हैं सुरमा या एंटीमनी। सुरमा एंटीमनी जबलपुर। सुरमा जो खनिज है यह पाया जाता है जबलपुर में। अब सीसा, सीसा होशंगाबाद, दतिया, शिवपुरी। सीसा है जो होशंगाबाद, दतिया, शिवपुरी। एसबेस्टस, एसबेस्टस है जो यह झाबुआ में मिलता है। कोरंडम कौन सा है जो कोरंडम खनिज है? आपको पता होगा दुनिया का सर्वाधिक खनिज है जो कठोरतम। कठोर कौन सा है? हीरा। हीरा है जो सबसे अधिक कठोर है। उसके बाद दूसरे नंबर जो कठोर है जो एल्यूमिनियम का एस्क है कौन? कोरंडम। यह आता है कठोरता में दूसरे नंबर। अब इसका जो हम देखते हैं कहाँ पाया जाता है? सीधी का परकोटा, सीधी में जो परकोटा है वहां से, और पन्ना में पीपरा और सिंगरौली में मिलता है कोरंडम। डायसफोर, डायसफोर है जो छतरपुर, टीकमगढ़, शिवपुरी। डायसफोर है जो छतरपुर, टीकमगढ़, शिवपुरी में। अब हम देखते हैं जो फेल्सफार, क्या फेल्सफार है जो छिंदवाड़ा, जबलपुर और शहडोल में मिलता है और इसका उपयोग होता है जो चीनी मिट्टी के बर्तन बनाने में और कांच बनाने में फेल्सफार का उपयोग होता है। गेरू, गेरू को सब जानते होंगे, यह यह पन्ना, सतना, ग्वालियर, जबलपुर में मिलता है। राक, राक फास्फेट, राक फास्फेट है झाबुआ, छतरपुर, सागर में। संगमरमर, संगमरमर कहाँ है? संगमरमर कहाँ मिलता है? जबलपुर। जबलपुर में किस प्रकार का सफेद संगमरमर मिलता है? बैतूल, सिवनी, छिंदवाड़ा। छिंदवाड़ा में है जो रंगीन संगमरमर मिलता है छिंदवाड़ा में। और ग्वालियर में भी संगमरमर पाया जाता है, कहाँ पर? बाघ नामक स्थान पर। यहाँ पर है जो लाल पीला, लाल पीला छींटदार संगमरमर मिलता है, कहाँ? ग्वालियर में। तो सफेद संगमरमर कहाँ? जबलपुर में। अब देखते हैं टिन। टिन है जो गोविंदपुर, बैतूल में मिलता है, गोविंदपुर और बैतूल टिन पाया जाता है। यूरेनियम, यूरेनियम है जो शहडोल, शहडोल में यूरेनियम मिलता है, शहडोल यूरेनियम के लिए प्रसिद्ध है। अब देखते हैं सोना। सोना कहाँ पाया जाता है? बालाघाट। सोना है जो बालाघाट में पाया जाता है। अब देखते हैं जिप्सम। जिप्सम है जो शहडोल, मुरैना और सतना। जिप्सम है जो शहडोल, मुरैना और सतना। फायर क्ले, फायर क्ले है जो द्वार, जबलपुर और नरसिंहपुर। द्वार, जबलपुर और नरसिंहपुर फायर क्ले पाया जाता है। आज हमने देखी प्रमुख खनिज और उनकी उत्पादक जिले। वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब और अपने दोस्तों को शेयर जरूर करें।